पिछले कुछ सालों से मानो क्रेडिट कार्ड बनवाने वालों की बाड़ आ गई है। चप्पे-चप्पे पर बैंक के एजन्स दिखाई देते हैं। लेकिन जितनी तेजी से क्रेडिट कार्ड होल्डर्स की संख्या बढ़ रही है, उतनी ही तेजी से इसके डिफॉल्डर्स भी सामने आ रहे हैं। कई बाड लोगों को ऐसा लगता है कि क्रेडिट कार्ड का बिल पे ना करने से कुछ नहीं होगा। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो ये वीडियो जरूर सेव कर ले। शायद आपको भी लगता होगा कि क्रेडिट कार्ड का डिफॉल्ड किया तो ज्यादा से ज्यादा आपका सिबिल खराब होगा। लेकिन ऐसा नहीं है। डिफॉल्ड करने पर कई तरह के नुकसान हो सकते हैं। पहले जान लेते हैं कि बैंक डिफॉल्ड कैसे तै करते हैं। लगा ताच 6 महीनों तक रेडिट कार्ड का बिल पेमिंट नहीं करने वालों को दिफॉल्टर माना जाता है। नमबर एक, क्रेडिट स्कोर यानी सिबल स्कोर खराब होता है। नमबर दो, ब्लाक लिस्ट में डाल देते हैं bank और credit card company, future में loan या ने credit card जारी नहीं होते हैं. नमबर तीन, existing credit card हो सकता है block, transaction भी हो जाती है block. नमबर चार, कानूनी कारवाई में भी फच सकते है credit card defaulters. तो अगर आप भी credit card user हैं, तो ऐसी गलतियां करने से बचें. इससे आपका सिबल तो खराब होगा ही और साथ ही ये सारे नुकसान भी आपको जहलने पड़ सकते हैं. ऐसे informative videos के लिए देखते रहें Zee Business.